Hello everyone, welcome to my study fit channel. दोस्तों मैं आज बात कर रही हूँ शारीरिक शिक्षा के इतिहास के बारे में, उसमें यूनान के इतिहास के बारे में। उसके यूनान के इतिहास को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है: होमर काल, स्पार्टा काल, पूर्व एथेंस काल, उत्तर एथेंस काल। दोस्तों मैंने इसके पहले वाले वीडियो यानी पार्ट वन में होमर काल और स्पार्टा काल के बारे में बात कर चुकी हूँ। आज मैं बात करने वाली हूँ पूर्व एथेंस काल और उत्तर एथेंस काल के बारे में। तो चलिए जानते हैं दोस्तों, पूर्व एथेंस काल। पूर्व एथेंस काल में नृत्य की तैयारी करने के लिए एक प्रकार का जिम्नास्टिक अभ्यास कराया जाता था। उस जिम्नास्टिक अभ्यास कराए जाने वाले स्थान को हम क्या कहते थे? गेस्टिकुलेशन। ठीक। और यहाँ के लोग क्या थे? प्रजातंत्रवादी थे। और जो यहाँ बच्चा होता था वो सात वर्ष की आयु तक बच्चा अपनी माँ के संरक्षण में रहता था और सात वर्ष के पश्चात बालक प्रथम श्रेणी की पाठशाला में शिक्षा प्राप्त करता था। सैनिक शिक्षा के साथ साथ नैतिक शिक्षा पर विशेष बल, यानी यहाँ सैनिक शिक्षा तो दिया ही जाता था, बट साथ साथ नैतिक शिक्षा भी दिया जाता था। ठीक। और व्यायामशाला को, जो व्यायामशाला होता था वो पूरे एथेंस काल में इसको क्या बोलते थे? पेलेस्ट्रा। ठीक। और इस पेलेस्ट्रा में कुश्ती, मुक्केबाजी व जिम्नास्टिक अभ्यास कराया जाता था। पेलेस्ट्रा में शारीरिक शिक्षक को, यानी जो व्यायामशाला यानी पेलेस्ट्रा होता था उसमें जो शारीरिक शिक्षक होता था उसको पेडोट्राइव कहा जाता था। क्या कहा जाता था? पेडोट्राइव। यहाँ जो संगीत से संबंधित विद्यालय होता था उस संगीत संबंधित विद्यालय को डिडास्केलियम कहा जाता था। क्या कहा जाता था? डिडास्केलियम। जो शिक्षक बॉल का प्रयोग करके शारीरिक शिक्षा देता था उस अध्यापक को स्फेरिस्टिस बोला जाता था। क्या बोला जाता था? स्फेरिस्टिस। कुश्ती व मुक्केबाजी के मिश्रित खेल को, यानी जिस खेल में कुश्ती और मुक्केबाजी दोनों मिश्रित होता था उस खेल को पैनक्रेशन बोला जाता था। क्या बोला जाता था? पैनक्रेशन। और भाला या जेवलिन, मतलब भाला को जेवलिन भी बोलते हैं, भाला या जेवलिन का प्रयोग करने वाले अध्यापक को एकोनटिस्टिस बोला जाता था। क्या बोला जाता था? एकोनटिस्टिस।
जो शिक्षक धनुर्विद्या सिखाता था, यानी धनुर्विद्या सिखाने वाले अध्यापक को पूर्व एथेंस काल में टेक्सोटोज बोला जाता था। क्या? टेक्सोटोज। अस्त्र शस्त्र चलाने की शिक्षा देने वाले अध्यापक को, जो अध्यापक अस्त्र शस्त्र चलाने की शिक्षा देता था उसको हुअलोमैचोज बोला जाता था। क्या? हुअलोमैचोज। और इस पूर्व एथेंस काल में कीचड़ स्नान काफी प्रचलित था। ये question very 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 important है, हमेशा ये पूछा जाता है कि कीचड़ स्नान यानी मूड बाथ किस काल में प्रचलित था, तो आप बताएंगे पूर्व एथेंस काल। तो इसको जरूर याद कर लीजिए और इसमें एक एक पॉइंट सबके सब इम्पोर्टेंट है। और एथेंस में गरीब लोगों की व्यायाम करने के स्थान, जहाँ पे गरीब लोग व्यायाम करते थे उस स्थान को लाइसोसार्गस बोला जाता था। क्या बोला जाता था? लाइसोसार्गस। दोस्तों पूर्व एथेंस काल में राष्ट्रीय खेल समारोह का एक आयोजन होता था, जिन्हें यवन अखिल यवन या पान हेलेनिक समारोह कहा जाता था। तो चलिए जानते हैं अखिल यवन पान हेलेनिक समारोह के बारे में। ये चार प्रकार से खेला जाता था, ये चार प्रकार के होते थे: ओलंपिक खेल उत्सव, पिथियन खेल उत्सव, इस्थिमीयन खेल उत्सव, निमीयन खेल उत्सव। इन चारों के बारे में चलिए जानते हैं और ये चार के चारों बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनिएगा। तो ओलंपिक खेल उत्सव, ओलंपिक खेल उत्सव जैसा कि सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में खेला जाता था और यह उत्सव जो है अगस्त मास में पाँच दिनों तक प्रत्येक चार वर्षों के बाद मनाया जाता था, जैसा कि अब भी प्रत्येक चार वर्षों के बाद मनाया जाता है। इसका आयोजन जो है वो ओलंपस पर्वत के मैदान पर होता था। एक वेरी इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है कि प्राचीन ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ होता था, किस पर्वत पर होता था, तो यह ओलंपस पर्वत के मैदान पर होता था। इसका आयोजन किसके देवता के लिए होता था, ये आप सबको मालूम होगा, जीएस देवता, जिनको आकाश देवता भी बोलते हैं। अगर आकाश देवता बोल देगा तो कंफ्यूज मत होइएगा, उसको जीएस देवता ही को ही आकाश देवता बोलते थे। तो इनका आयोजन ओलंपिक खेल का आयोजन ही होता था जीएस देवता यानी आकाश देवता को श्रद्धांजलि देने के लिए।
पान हेलेनिक खेल में दूसरे खेल उत्सव था पिथियन खेल उत्सव। यह दूसरे दर्जे का लोकप्रिय खेल उत्सव था। पहले पिथियन खेल में संगीत उत्सव ही हुआ करता था और जो अपोलो देवता यानी सूर्य देवता की श्रद्धांजलि में मनाया जाता था। कंफ्यूज न होइएगा, अपोलो देवता को ही सूर्य देवता बनाया जाता है, उसमें सूर्य देवता ही पूछ सकता है और अपोलो देवता भी पूछ सकता है। ठीक। अब पहले ये केवल संगीत उत्सव था, लेकिन बाद में इनमें बहुत सारे खेल क्रीड़ाओं को जोड़ा गया। पिथियन खेल का आयोजन जो है डेल्फी पर्वत के मैदान पर, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, सबके आयोजन स्थल को जरूर याद कर लीजिए। किस पर्वत के मैदान पर होता था? डेल्फी पर्वत के मैदान पर। ठीक। और यह ओलंपिक के तीसरे वर्ष में, ये भी इंपॉर्टेंट है कि कौन गेम खेल उत्सव कितने वर्षों के अंतराल पर होता है होता था। तो पिथियन खेल उत्सव जो था ओलंपिक खेल के आयोजन के तीसरे वर्ष में होता था। ये मुख्य आकर्षण यानी कौन सा खेल होता था उसमें पिथियन में? रथ दौड़, रथ और घुड़दौड़। ठीक। पान हेलेनिक खेल उत्सव में तीसरा खेल उत्सव था इस्थिमीयन खेल उत्सव। इस्थिमीयन खेल उत्सव का आयोजन समुद्र देवता की श्रद्धांजलि में, समुद्र देवता यानी पेसिडियन, इसमें भी कंफ्यूज मत होइएगा, पेसिडियन भी बोल सकता है, समुद्र देवता भी बोल सकता है। तो इसका आयोजन समुद्र देवता यानी पेसिडियन की श्रद्धांजलि में कोरिंथ नामक स्थान पर ओलंपिक के दूसरे वर्ष में, यानी कोरिंथ नामक स्थान पर होता था और ओलंपिक के दूसरे वर्ष में, यानी जब ओलंपिक का आयोजन होता था उसके दूसरे वर्ष में इस्थिमीयन खेल का आयोजन होता था। ठीक। और प्रमुख खेल कौन कौन था इस्थिमीयन में? नौकायन, सैन्य अभ्यास की क्रियाएं, संगीत व खेल क्रीड़ाएं। ठीक। और इस्थिमीयन में जो खेल विजेता होता था उसको फरिश्तों का ताज पहनाया जाता था। गलती थी से इसे मैंने बनाया लिख दिया है, तो इसमें फरिश्तों का ताज पहनाया जाता था। ठीक। और पान हेलेनिक खेल में चौथे नंबर का खेल उत्सव था निमीयन खेल उत्सव, जो पाँच सौ बारह ईसा पूर्व में मनाया जाता था। ठीक। और निमीयन खेल उत्सव का आयोजन आर्गेलिज नामक स्थान पर। ठीक। दोस्तों मैं बार बार बोल रही हूँ कि सबका आयोजन स्थल किसके देवता के श्रद्धांजलि में मनाया जाता था और कितने वर्ष के अंतराल पर मनाया जाता था, ये जरूर याद कर लीजिए। तो निमीयन खेल उत्सव का आयोजन जो है आर्गेलिज नामक स्थान पर और किस देवता की श्रद्धांजलि में, सम्मान में? जीएस देवता के सम्मान में, यानी ओलंपिक और निमीयन दोनों का जीएस देवता के सम्मान में होता था। और निमीयन खेल जो है वो प्रत्येक दो वर्षों के अंतराल पर मनाया जाता था। इन खेलों में वहां का नागरिक ही भाग ले सकता था, यानी इन चारों खेलों में वहां का नागरिक ही भाग ले सकता था, अन्यथा बाहर का नहीं। तो चलिए एक बार दोहरा लेते हैं। ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ होता था?
यानी प्राचीन ओलंपिक खेल का ओलंपस पर्वत के मैदान पर। पिथियन खेल उत्सव कहाँ होता था? डेल्फी पर्वत के मैदान पर। इस्थिमीयन खेल उत्सव कहाँ होता था? कोरिंथ नामक स्थान पर। निमीयन खेल उत्सव कहाँ होता था? आर्गेलिज नामक स्थान पर। और देखते हैं किस किस देवता की श्रद्धांजलि में मनाया जाता था। ओलंपिक किस देवता के श्रद्धांजलि में मनाया जाता था? प्राचीन वाला जीएस देवता यानी आकाश देवता की। पिथियन खेल उत्सव किस देवता की श्रद्धांजलि में मनाया जाता था? अपोलो देवता यानी सूर्य देवता के मैदान श्रद्धांजलि में। ठीक। और इस्थिमीयन खेल उत्सव किस देवता की श्रद्धांजलि में मनाया जाता था? समुद्र देवता यानी पेसिडियन। ठीक। निमीयन खेल उत्सव भी जीएस देवता के सम्मान में मनाया जाता था। कितने वर्षों के अंतराल में? ओलंपिक चार वर्षों के अंतराल पर होता था। पिथियन गेम ओलंपिक आयोजन के तीसरे वर्ष में, इस्थिमीयन खेल ओलंपिक के बीच दूसरे वर्ष में और निमीयन खेल प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर होता था। तो ये था हमारा पान हेलेनिक खेल जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इन चारों को जरूर याद कर लीजिए। चौथा है उत्तर एथेंस काल। दोस्तों यूनान के इतिहास में ये चौथा उत्तर एथेंस काल है। इसके पहले मैं होमर काल, स्पार्टा काल, पूर्व एथेंस काल की बात कर चुकी और बात कर रही हूँ अब उत्तर एथेंस काल की। दोस्तों उत्तर एथेंस काल आते आते सब कुछ बदल चुका था। इस काल में व्यक्तिवाद का चारों तरफ बोलबाला हो गया। अब व्यक्ति के व्यक्तित्व विकास पर अधिक बल दिया जाने लगा, इसलिए इस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है कि किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है, तो आंसर होगा उत्तर एथेंस काल। ठीक। और दोस्तों उत्तर एथेंस काल में दर्शन शास्त्रियों का काल भी कहा जाता है। ठीक, इस काल को दर्शन शास्त्रियों का काल भी कहा जाता है। ठीक। और इसी काल में दो रूढ़िवादी दार्शनिक अरिस्टोफेनेस तथा जेनोफोन हुए। ठीक। और इसी काल में क्रांतिकारी दार्शनिक सुकरात, प्लेटो तथा अरस्तु भी हुए, जो बहुत ही इतिहास में प्रसिद्ध है। और औषधि विज्ञान पर यानी उत्तर एथेंस काल में औषधि विज्ञान पर अधिक बल दिया गया, जिसमें व्यायाम द्वारा व्यक्ति की शारीरिक स्वस्थता का विश्लेषण किया जाता था। मतलब यहीं से सब कुछ बदलना शुरुआत हो चुका था, जो आज यहाँ तक सब कुछ पहुँचा। और उत्तर एथेंस काल में हिप्पोक्रेट्स को औषधि व्यायाम का प्रचारक माना जाता है, माना गया उस समय, और उन्होंने औषधि व्यायाम पर अधिक बल दिया। और पैलेस्ट्रा जो व्यायामशाला कहा जाता था, उसमें शिक्षा देने की प्रक्रिया जो पहले होती थी उसी की जैसे बनी रही। रोमन साम्राज्य ने यूनान पर विजय प्राप्त कर अपना शासन स्थापित कर लिया। इतना सब कुछ होने के बाद दोस्तों इस पर रोमन साम्राज्य ने आक्रमण किया और उस साम्राज्य पर अपना आधिपत्य जमा लिया। और अब इसके बाद आएगा रोम काल। आगे के वीडियो में मैं आप लोगों को रोम काल के बारे में बताऊंगी। रोम काल भी दो भागों में डिवाइड होगा है, पूर्वार्ध रोम काल और उत्तरार्ध रोम काल। इसके आगे के वीडियो में मैं पूर्वार्ध रोम काल और उत्तरार्ध रोम काल के बारे में विस्तृत जानकारी दूंगी। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे ऐसे ही वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूं आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद।